नमस्कार, स्वागत है आप सभी का फिर से नए वीडियो में। अगर आपने भी बिहार में मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा दिया है 27 फरवरी 2022 को, तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, वरना हम बाद में आपका कोई हेल्प नहीं कर पाएंगे। तो सबसे पहले मैं ये बता देना चाहता हूँ कि बिहार में 27 फरवरी 2022 को एग्ज़ाम हुआ था और एग्ज़ाम के जस्ट बाद जो है बहुत सारे चैनल पर answer key जारी किया गया था और आपने देखा होगा कि जो भी answer key जारी किया गया था, मैंने भी answer key जारी किया था, तो निश्चित रूप से उसमें पाँच सात क्वेश्चन का आंसर गलत था। और उसके बाद आपको बताया गया था कि ऑफिशियल आंसर शीट आएगा 2 मार्च को और वो आ भी चुका है और आपने अभी तक अपना ओएमआर शीट से उसको मैच भी कर लिया होगा। अभी तक अगर डाउनलोड नहीं किए हैं प्रोविजनल answer key तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है और शॉर्ट वीडियो बनाए थे उसमें कैसे डाउनलोड करना है तो आप वहां से देख करके डाउनलोड कर सकते हैं, या S C E R T Bihar dot G O V dot in search करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको मैच कर सकते हैं, मिला सकते हैं कि आपका कितना सही है। लेकिन जो छात्र मिलान कर लिए हैं तो वह अब भी कमेंट कर रहे हैं कि सर इसमें भी गलती है, जो ऑफिशियल आंसर शीट आया है उसमें भी गलती है। सही बात है, इसमें भी गलती है। क्यों है गलती, चलिए उसके उसको बताते हैं और ये कैसे सुधार होगा इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, ये अभी जो आंसर शीट जारी किया गया है ये प्रोविजनल answer key है। प्रोविजनल का मतलब होता है कि इसमें जो है इसमें गलत है। अगर अभी विद्यार्थी के पास मौका दिया गया है कि अगर इसमें से किसी प्रश्न के उत्तर पर अगर आपको आपत्ति है तो आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। अभी, अभी ये मान के चलिए कि ये फाइनल आंसर शीट नहीं है। देखिए आप स्पष्ट लिखा हुआ है, नोट में दे दिया, अगर आपने इसको नहीं पढ़ा तो ध्यान से पढ़िएगा। लिखा हुआ the this provisional model answer key is being released formally after the equation of objections received by S C E R T Patna till दस तीन दो हज़ार बाईस तक में, यानी 10 मार्च तक इस पर आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन पर आपको डाउट है कि इसका आंसर गलत दिया गया है इस answer key में, जो ऑफिशियल answer key जारी किया गया है उसमें अगर कोई गलत है तो उस पर आपत्ति दर्ज कर सकते हैं दस तीन दो हज़ार बाईस तक। और उसके बाद इसका फाइनल answer key फिर से आएगा। अभी ये प्रोविजनल answer key है, याद रख लीजिए, फाइनल answer key नहीं है। इसमें बहुत सारा क्वेश्चन गलत भी है तो उसको छांट करके फिर से एक answer key जारी किया जाएगा, फाइनल answer key जारी किया जाएगा। दे, देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है फाइनल मॉडल answer key जब जारी होगा उसके हिसाब से रिजल्ट जारी किया जाएगा। तो इसलिए इसको सही नहीं समझे, इसमें भी गलत है, निश्चित रूप से गलत है और इसको सुधार के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई कैसे करना है तो यहाँ पे देखिए इस तरह का एक फॉर्म होता है और इसमें परीक्षार्थी अपना नाम, पता एवं रोल नंबर भरते हैं। यहाँ एन टी एस सी का एग्जाम दिया था कि एन एम एस का, तो यहाँ एन एम एस भरना है। कौन कौन से प्रश्न पे आपको डाउट है वो लिखना है।
और जो वेबसाइट पर answer key जारी किया गया वो यहाँ पे सबमिट होगा, यहाँ पे डालना है, अपलोड करना है। परीक्षार्थी द्वारा प्रस्तावित उत्तर, जो प्रश्न आपको लगता है गलत है तो उसका उत्तर क्या हो सकता है और किस आधार पर आप उसको गलत कर रहे हैं, तो वो चीज़ यहाँ बताना है। और इसको जो इसका वेबसाइट है exam dot S C R T Bihar dot G O V dot com, इस ईमेल आईडी पर आपको भेजना है। एसएमएस से, डाक से, हाथ से लिखा हुआ, ये व्हाट्सएप द्वारा, इस सब द्वारा भेजा गया कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे आपत्ति दर्ज कराना होता है। तो बहुत सारे जो छात्र हैं या टीचर है इस पे आपत्ति दर्ज करेंगे और उसके बाद जो है 10 मार्च के बाद इसका फाइनल answer key फिर से आएगा और तब जाकर के उस फाइनल answer key से आपको फिर से वो मार्कशीट को मिलाना है, तब स्पष्ट हो पाएगा कि आपका एक्चुअली कितना नंबर आ रहा है। अभी जो answer key जारी किया गया है ये प्रोविजनल है, इसमें बहुत सारा अशुद्धि है। तो ये जब फाइनल answer key आएगा तो फिर से हम एक वीडियो बनाएंगे और तब आप उसको मिलाएंगे, तो इसलिए समस्या आ रहा है। दूसरी बात है कि रिजल्ट अभी नहीं आने वाला, रिजल्ट आएगा जून जुलाई में। तो आप लोग परेशान ना हो, आप लोग अपना अपना जो भी पढ़ाई कर रहे हैं तो आगे पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, क्योंकि अब रिजल्ट आने में बहुत समय है। तो जैसे ही रिजल्ट आएगा तो उसके बारे में भी हम आपको जानकारी देंगे। तो चैनल पे जुड़े रहिए।